मैं जानती हूँ तुम सबसे अलग हु सूम मैं जानती हूँ तुम इस धक्के को संभाल लोगे प्लीज सूम, उस मासूम बच्ची को इस घर से मत निका लो ममा आपको मेर ले किसी से भीक मागने की कोई जुरत में नए या नही रहना चाते नहीं, नहीं, शद्धा, ऐसी बात नहीं है तुम्हारी अंकल मान जाएंगे, मुझे उन पर पूरा विश्वास है नहीं, माँ, बात उनकी नहीं, बात मेरी है I don't wanna live over here मैं तो सिर्फ अपना समान लेने आई थी तुम कुछ कहते क्यो नहीं अंकल, मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि मामा से किसी बात का बदला मत लेना मैं शायद एक बुला सपना थी, जो आज खतम हो गया सब कुछ ठीक हो गया अंकल, इस गर में सिर्फ तीन लोग थे, और तीन ही रहेंगे नहीं, शुद्धा, तुम यहीं रहोगी, तुम कहा जाओगी, मामा, मेरा इस गर में कोई हक नहीं है, आप अपतार दिल क्यों दुखाती है हक कैसे नहीं है, अगर मेरा हक है, तो तुम्हारा भी हक है जिद मत करो माम, मैं इस गर में रहना ही नहीं चाहती, और शाद यही सब के लिए ठीक है, हाँ मैंने कभी कॉंप्रमाइस के जिंदगी नहीं जी और ना कभी जिऊंगी श्रद्धा, ममा, मुझे आजाद रहने के आदत पड़ गई है and I don't want to be dependent ażा बद्धा, में और शायं आप एक ज़सेजार की अमीद भी नहीं थी जह सबस्क्राइब एक जब एक आपिटरी होगी प्लीज़ प्लीज़, में ममा का ख्याल रखना क्योंकि ने कुर्षियां पाकने से खुषियां कम नहीं होती पर शायद आपके हिस्ते की कुछी मेरे पापा के किसमत मैं थी अंकल, I know that you are a sport अगर तुम चाहो तो यहां नहीं रूख सकती हो मैं आपके वज़ इसे नहीं जा रही Anyway, we'll keep in touch, हम खथ लिखते रहेंगे Okay? वे वे प्रफाँ आपकों कर दो तुम जाओगी कहां? पता नहीं, प्राप मेरी फिकर मत कीजी, अपना क्यार रख सकती हूं पता नहीं पतार नहीं अपतार नहीं और लिघदे दिए, लिए नादे ममें, बोट नादे में अपने विए अपने मुझा जनते हैं, जए लिए जए जिए जिन्देकी में यह पीला काम है, जिसे का दे मुझे बहोत सादिफाक्शन मिर्सी है, अमा पूँज जाना के में अपके जिन्देकी में थी, I love you, Mama बोल विकी वोड यू प्रिफर एक्रीम लोग और ग्रीन लोग वैसे तुझे चाहे जो भी पसंदो यही एक क्लीन बेट शीट है घर में चाल पकाड़ विकी इस फन टो लिव इन बिग फैमिली तु रहकर तो देख तुझे भी बहुत मजा आएगा विकी तु मुझे बॉक्सिंग सिखाएगा बॉक्सिंग क्यों तु बॉक्सिंग क्यों सीखने जाता है क्योंकि अगर तु स्टुपिड बातों को लेकर नाराज हो जाए तो मैं तुझे बॉक्स करके तेरी अकल ठिकाने लाओंगा आच्छा थू मुझे मारेगा बड़े गर रबड़ों की तरफ बीहेव ना करे तो उनकौ मारना ही पड़ता ए और पापा मैं वहस हुदर गए तुझे मालूम है वह बहुत अच्ञे को खो गया है। तूनके हाथों का बनाए हुआ केख खाएगा न तो तू पाग विवा मैं यहां रहने नहीं आया हूं मैं सिर्फ तुझ से मिलने आया था यार अरे विवा मेरी बात तो सुन यार मेरी बात सुन वो वो खहरे थे कि तू मेरे बारे में बहुत रहता है इसलिए मैंने सोचा तुझे बता दूं कि मैं रखीक हुए है तेवस तेशन तुझे आम फाइन एके आम मैंनेजिम ओकी है पामस कि यह नाश्ता पूपर लेके जाएए मुझसे तनी नफरत करता है शायद खाई हिना निकी लेके जाओ नहीं प्लीज मैं कुछ सुनना नहीं चाहती अब लेके जाहिए निकी ऐसे हम सब लोग साथ कैसे रहेंगे गुडिया कहा है निकी इसा मत करो निकी गुडिया कहा है विव्स तु मेरी बात नहीं समझ रहा है यार देख सब एक जैसे नहीं होते हैं मैं तेरी तरह नहीं हूँ जो निकी और पापा का साथ है ना इस तुझे जाना है ना तुझे जाना है ना तुझे एक्स्पानेशन्स मत देख मैं तुझे हर्ट नहीं आठा हम यार तो फिर आया किये इदर तुझसे मिलने स्टूपब्ड और क्या मैं और सुन मेरी बात यार मैं रह सकता-अख कि क्या इन बातों का अभी तक मेरे उपर असर होता है और और मैंने ट्राइ किया है लेकिन मुझे नहीं होता है या ताइस इट मैं नहीं रह सकता हूं हेई यो के विस कमान यार लें तो फेस्ट अप्स तु रहना तु हर एक सिचुएशन को मैंज कर सकता है मैंने कर सकता हूं इसलिए तु मेरे बिना भी जी लेगा तुझे तु मेरी जरूती नहीं है को डिया वही को डिखा मेरे बिना तु बॉक्सिंग भी सिख्या विक्की तु अतनी हर्मा जशिफाइ मद कर नी तु ठीक ही कह रही थी तुझे किसी की जरूत नहीं है यह तो हम सब स्टूपिड है जो तुझे प्यार करते हैं एनिवेज मैं तेरे बिना जीरा सीख लूगा विव्स कमान लाइड टाच मी तु कभी भी किसी की दिल की बात नहीं समझता है स्टुक्र, बिश्वशल नहीं है वो सिर्फ इस बात से खुश है कि मेरे हाँ रहने से मेरी माँ को दुख पहुँचता है निकी तुम्हारी मां भी कोई दीवी नहीं है और ये बात वो जानता है मैं उस के धारणा तो नहीं बदल सकता है और वो क्या है आपका तो वो बेटा है मेरा तो कुछ नहीं है मैं क्यों सहूं उसकी जात्तियां यह जानते हुए भी कि वो मेरे बारे में क्या सोचता है उसका बड़ताओ मेरी मा के बड़ताओ से कोई फर्क नहीं है तुम्हारी मा में और इसमें फर्क है निकी यह बच्चा है जी नहीं अब वो बच्चा नहीं है बड़ा हो चुका है सर्फ उसका दिमाग बड़ा नहीं हुआ है कि प्रीज तुभारे मां और यह क्या हुआ कहीं जा रहो तुम लोग यह यहां रहने नहीं आया था अब बाई अच्छा तुम्हें चलता हूं बाई विर्स सी यू टेक्यारे और सर्फ एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट रुखना इसको लेके जाओ साथ में यह ने तुम्हारे लिए बनाया था केक तो केक है चाहे उसे मैंने ही कुना बनाया मामा मामा आप क्यों घिसे जारी हैं सब कुछ साफ है नहीं सब कुछ इतना गंदा है इन दिनों में मैंने इस घर का खाल रखना ही छोड़ दिया था लिसन टुमी ममा ममा आप क्यों भागी जा रही हैं जो काम आपने नहीं किया उसके लिए आप क्यों गिल्टी फील कर रही हैं शद्धा खुद गई है ममा आपने नहीं भेजा है उसको मैं आपसे कुछ कहना चाहते हूं अगर शद्धा इस घर में रहती है तो उसको नहीं खुशी पाकर तसली मिलती है लेकिन हो सकते हैं यही सब चीजें उसको कुछ दिनों के बाद बंदन लगने लगती है खर परिवास वहने पाकर खुशी मिलती है लेकिन कुछ दिनों के बाद यही सब चीजे बेडियां डाल देती है ममा हर हर सिच्वेशन के अपनी बुराईया और अच्छाईया होती है वाइड़ तो जो फेसे इड़ लेगा तो गो कि तुम थी कहां डार्लिंग कोई सब्राइज नहीं तुमने तो खेल चुरू होने से पहले ही कहतन कर दिया खेल जाए भाड में तुम पहले यह बताओ तुम थी कहां यह सचे इर्रिस्पॉंसिबल गल तुम क्या मुझे एक फोन तक नहीं कर सकती थी मॉम तुम्हें पाग रही तरह डून रही थी तुम मॉम को जानती हो ना शी वेंट ओन औन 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 कि राहूल शद्धा को मैंने तुम्हारे कहने पे आफिस में रखा उसने फाइले सब्मिट की के नी उसने रिपोर्ट बनाए के नी उसका फोन आया के नी और आज वो आफ सब्सक्राइब आगे से बिना बताय मत जाना समझी प्रिया मैं भूल नहीं पाई कि मेरी वज़ा से एक लड़की को अपनी जिन्दगी अनाथ अश्रम में बितानी पड़ी इस पाप बोज़ की वज़ा से मैं तुम पर सख्ती करती रही क्यूंकि जब जब तुम राहूल के साथ जाती थी मैं आपको लगता कि कहीं मैं आपकी तरह राहूल का अपने सब कुछ ना समझ बैठो हाँ प्रिया हम माओं में इतनी हिम्मत नहीं होती कि हम अपने बच्चों से खुल कर बाते कर सके एक रात का परिणाम क्या होता है उन्हें बता सके I'm sorry प्रिया मैं तुम्हें एजुकेट नहीं कर पाई मैंने कोशिश तो की थी लेकिन शायद तरीका गलत था No mama, I respect you आपने मुझे बोटी के बजाए एक दोस्त बनाया मेरे और राहूर के रिष्टे से हमेशा डरती रही लेकिन अपने आपको यही कहती रहीं कि मैं मैं समझदार हूँ और बड़ी हो गई हूँ जब आपकी जिंदगे में क्राइसिस आया मैंने एक दोस्त की बजाए एक स्पोईल्ड डॉक्टर के तरह रियाक्त किया मैं भूल के थी के आप मां होने के साथ साथ एक और भी है I'm very sorry mama क्या हम पर से दोस्त बन सकते हैं को साथ कर्कारण दाए टर्फ दोस्त बने लुड़े अध्य है आप में से आपकारण लाग रहा है आप में से रहए इंद पर रहा उनल्लाव के वह रहाए क्या हुआ जा साथ तब अर्रे भाटी किया यह क्या के था है इतना बुरा है प्रिया के लिए तुम्हें बताने की जरूरत नहीं है तुम्हारा आज काम है इसे हिंदी में ट्रांसलेट करना तुम करोगी ना प्लिस करोगी ना शद्धा शद्धा मैं जारी राहूल थाद मतलब अगर तुम्हें हिंदी में नहीं ट्रांसलेट करना तुम मत करो तुम अगर ऐसे चली जाओगी तुम्हाम इस गूंड किल मीश्द्धा राहूल मैं मैं जारी हूँ मेरे दन्या पूरे हो गई यह कौन सा नया खेल खेल रहे हो तुम नो मो गेम्स प्लीज राहूल प्रिया मेरी भेन है मकर सोम अंकल मेरे पिता नहीं तुम ठीक थो श्रथा येसा चेला हो तुम तुम थीक थो श्रथा येसा चेला हो तुम तुम्हारे शहर में रहने को दिल नहीं करता क्योंके अगर मैं रह जाओंगी तो मैं बदल जाओंगी और बदल जाओंगी ये सब काम कौन संबालेगा आलेली मिस्यू रहुल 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 लव यू यो जोकिंग शद्धा नहीं और अगल मैं यह लेगी तो मैं सहर नहीं पाऊंगी तुम और प्रिया तुम ने मुझे पहने कभी अमीन पहली बार मैंने किसी को चाहो और उसी ने मुझे नहीं चाहा शद्धा मुझे पूरा यकीन है कि तुम्हें लाइफ में मुझे से भी ज्यादा अच्छा कोई चाहने वाला मिलेगा जो तुम्हें दिल और जान से चाहेगा तुम्हें अपना अड्रेस दिकर जाओगी अच्छा आप मुझे अपना अड्रेस दिकर जाओगी I'll miss you Shraddha You're a good friend of mine Okay Rahul, I better go I know this is very difficult for both of us But this is best for everybody And remember this You'll always stay here Always Wish you night Did you know this? What the hell is still happening? It's a huge mistake But what do you know about this? You're unique to eat, so why don't you know yourself? What? पॉल खाने में किर जाएगी धीरे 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 है बच्ची उड़ जाएगी तुम निकी की मदद की नहीं करते है तुझे वह गया है विवा आपने विकी को क्यों नहीं रोका मेधियालो भी है डाल दू नहीं मुझे नहीं खाना है मुझे भूख नहीं है विवा तुने क्यों नहीं रोका विकी को क्योंकि विकी को मुझसे प्रॉब्लम नहीं है डाट से है साफ साफ क्यों नहीं किते कि प्रॉब्लम मुझसे है हाँ है और वो पापा को भी मालूम है लेकिन फिर भी उन्होंने उसे नहीं रोका वह आपको तो कहने ही सकते थी कि मैं इस घर से निकल जाओ यही कहना चाहते हो ना को हाई पापा यह विकी काभी है मैंने आपको बताया तक हुँ अजय लेकिन फीकर मत किजेंग備 आप ने उसे रोका क्यों नहीं पापा क्यों नहीं 백त पहले कॉल से मौनों आसकर मालूमने इस घर में क्या हो रहा है घर क्या विकी उसको घर समझता है आप मेरी बात का जवाब क्यों नहीं देते हो जब कोई प्राब्लम नहीं था तब मैंने निक्य को यहां रहने से कुछ नहीं कहा था प्लीज विवा मुझे किसी की सिंपती की जरुवत नहीं है अगर चुनना है तो मैं विक्की को ही चुनूंगा सद्या पार करके तुम्हारे अंदर आया हूँ अब मेरा रास्ता रोक लो और मुझे कहीं मत जाने दो तुम और हम एक है अब रहा हूँ रहा हूँ हूँ वी स्यूब वाद सुब वाद रहा हूँ जयत झाल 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 उंच उंच तोई तोई बड़ी तोई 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 का मैं याल मैं और यह क्वारें तर्लागा है कुछte! म het along पिक जवारे कुछ organiz Denise है है ई 25我 प्रश थर्शrió कुछी मैं मैंने dairy रंदिटka अद्री दो किपे किभे का extrem प्रश़ Susi दिर्श टंदिए Oh my god! Yes! Yes! I'm getting a lift! Hi, I'm Shadda! I'm Tunnu! I'm Tunnu! Shadda? We're the Kannaz! Kannaz! Stop! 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 Stop!